आज जो नया भारत हमारे सामने हैं उसमें वो आत्म विश्वास लोट आया है ये वो भारत है जिसे अपना रास्ता पता है दिशा पता है आप सबक्राब बारत मangता की बारत महता की बारत महता की बारततत travelled तुगेजर, we are not just forming policies and agreements. We are shaping lives, dreams and destinies. मैं इस यात्रा के दौरान, माइक्रों, गूगल, दिगज कंपनियों ने भी भारत में बड़े investment की गोश्णा की है. भारत अमेरिका ने जो Artemis Accord साइन किया है, वो अंत्रिष में बहुत सारी संभावनाओं के द्वार खोलने जा रहा है. नासा के साथ मिलकर स्पेस में भारतिय एस्ट्रोनेट्स भेजने को लेकर भी बात आगे बड़ी है. International Space Station में भेजने के लिए नासा द्वारा भारतिय एस्ट्रोनेट्स को advanced training भी दी जाएगी. अब ये निर्ने लिया गया है कि H-1B वीजा को रिन्यू करने के लिए आपको अमेरिका से बाहर नहीं जाना पड़ेगा. भारत इस साल सीटल में एक नया कॉंसुलेट्स खोलने जा रहा है. इतना ही नहीं इसके अलावा भी अमेरिका के दो और शहरों में भारतिय कॉंसुलेट्स खोले जाएंगे. अब अमदाबाद और बैंगलूरू में भी अमेरिका के नए कॉंसुलेट्स खोलने जा रहे हैं. भारत में पिछले बर्षों में जिस तरह डिजिटल क्रांती आई हैं, वो तो अभूत्पुर्व है. हो सकता है, अब आप अपने गाउं की किसी दुकान में जाएं, और वहां के आपके सामने बार्कोड का बॉर्ड हो. हो सकता है, आप कैस दें, लेकिन दुकानदार कहें कि भाईया, मोबाइल पोन पर कोई डिजिटल पेमेंट एप नहीं है क्या? आज भारत में कोई भी व्यक्ति, कहीं से भी, कभी भी 24 by 7 बैंकिंग कर सकता है. मुझे इस बात की कुई खुशी है, कि अमेरिकी सरकार ने भारत की 100 से ज़्यादा एंटिक्विटीज, पुरानी मुर्तियाँ, चीज़ें जो हमारे यहां से चोरी हुई थी ना, सो से अधिक उसे लोटाने का फैसला लिया है. यह पुरातन वस्तुएं बर्षों पहले, कुछ सही रास्ते से आई होगी, कुछ गलत रास्ते से आई होगी, अलग-अलग तरीकों से आंतराश्तिय बाजार पे पहुँच गई थी. इन अइतियासिक वस्तों को लोटाने के लिए, मैं अमेरिकी सरकार का विशेश रुप से आभार व्यक्त करता हूँ. भारत सरकार की मदद से हाँ, यूनिवर्सिटी अब हुश्टन में, तमिल स्टडिज चैर की स्थापना की जाएगी. इस चैर से तमिल संस्कृती और दुनिया की सबसे प्राचिन तमिल भाषा का प्रभाव बढ़ाने में और मदद मिलेगी. और मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट हैं, जब कभी भाषा की चर्चा निकले, तो सीना तान करके दुनिया को कहना, कि दुनिया की मानव जात की सबसे पुरानी भाषा, सबसे पुरानी भाषा कमील भाषा हैं, और वह हमारी भाषा है. If you like this video, then like, share and subscribe to Mirror Now. झाल झाल